दोस्तों, DD Free Dish की सबसे बड़ी अपडेट रात 12 बजे की है और आप इस वीडियो को सुबह के टाइम में देख रहे हैं। दोस्तों, DD Free Dish से चैनल्स रिमूव होने का जो सिलसिला है वो बना हुआ है। दोस्तों, अभी अभी रात 12 बजे जब मैंने अपने सेटअप बॉक्स को स्कैन किया और चेक करने लगा चैनल्स को, तो दोस्तों हमें चौंकाने वाली चीज़ें देखने को मिली। तो आइए पूरी डिटेल मैं आपको बताता हूं कितने टीवी चैनल रिमूव हो चुके हैं दूरदर्शन DTH के प्लेटफार्म से, तथा दोस्तों आप जो ये चैनल्स रिमूव हो रहे हैं क्या इनकी जगह पे कोई नया चैनल आएगा या स्लॉट खाली रहेंगे। ई ऑक्शन जो होने वाला है इसमें दोस्तों क्या है सीन, क्या कौन सा नया चैनल ऐड होगा, या पूरी जो डिटेल होती है दूरदर्शन की वो मैं आपको इस वीडियो में समाहित करूंगा। तो आइए सबसे पहले मैं आपको दिखाता तो चलूं टेस्ट नंबर 110 और टेस्ट नंबर 116, ये MPEG 2 के स्लॉट हैं जो कि दो चैनल आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। अभी मैं आपको आगे भी चैनलों की संख्या, अब चैनलों की पूरी डिटेल यहाँ पे दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं काफ़ी सारे चैनल और MPEG 4 में 2 स्लॉट, यानी टोटल 4 हो गए। MPEG 4 में 2 और MPEG 2 में 2। बाकी दोस्तों MPEG 2 में और भी स्लॉट खाली हैं, उनको भी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता चलूँ जो कि पहले से हैं। MPEG 2 में आपको एक और स्लॉट यहाँ पर खाली देखने को मिल रहा है, टेस्ट नंबर 520, यानी टोटल स्लॉट हो गए MPEG 2 के 3 और MPEG 4 के 2। अब आइए जो असली मुद्दा है वो मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ। आज से कुछ दिन पहले दोस्तों DD Free Dish से एक टीवी चैनल रिमूव हुआ था जिसका नाम है दोस्तों इंडिया डेली लाइव टुडे। दोस्तों ये चैनल DD Free Dish से हटाया गया था और उसके बाद से इससे पहले भी ये इस चैनल को हटाया गया, लेकिन दोस्तों ये पुनः DD Free Dish पर देखने को मिलने लगा था, मगर दोस्तों एक बार फिर से ये DD Free Dish से हटा दिया गया है। अब ये चैनल आएगा या नहीं आएगा भाई, देखो ये आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि जब की जाएगी, जब आधिकारिक तौर पे किसी प्रकार का ऐलान होगा तो हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पर MPEG 2 में 3 चैनल थे पहले से, एक और चैनल ऐड हो गया, 4 चैनल आप लोग देख सकते हैं। MPEG 2 में 4 चैनल हमारे पास, 4 स्लॉट खाली हो चुके हैं। अब आइए MPEG 4 में दिखाते हैं। MPEG 4 में इंडिया न्यूज़ नाम से जो टीवी चैनल है वो दोस्तों आज अभी ख़त्म हुआ है, यानी कि बंद हुआ है। अब इसकी जगह पर टेस्ट स्लॉट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दोस्तों बताते चलें, DD Free Dish पर जो न्यूज़ के चैनल्स हैं उनको क्यों हटाया जा रहा है।
दोस्तों साफ मकसद है MPEG 2 का, जो ये न्यूज़ वालों का है। चलो इस मकसद से रूबरू तो मैं आपको अभी कुछ देर में कराऊंगा ही कराऊंगा, मगर दोस्तों बताते चलें जो ई ऑक्शन की जो अपडेट है DD Free Dish की, दोस्तों मुझे नहीं लगता कि कोई नया चैनल MPEG 2 में या MPEG 4 में देखने को मिलेगा ई ऑक्शन के माध्यम से। दोस्तों टेस्ट 1 नाम से ये जो चैनल है ये फ्री सेट श्रीलंकन सैटेलाइट का है। देखिए इस पे आते ही DD Free Dish का लोगो गायब हो गया। आइए हम आपको बताते हैं इस चैनल पे अभी क्या महाबदलाव हुआ है। तो जो इसकी फ्रीक्वेंसी है दोस्तों 11720 और इसको स्कैन करेंगे, इसको स्कैन कर देते हैं। ये लीजिए स्कैन करते हैं, देखते हैं कि कोई चैनल ऐड होता है एक्स्ट्रा या नहीं, क्योंकि रात 12 बजे की अपडेट है, सिर्फ एक ही चैनल ऐड हो रहा है। दोस्तों अब बताते चलें MPEG 2 में ये चैनल नहीं आएगा, MPEG 4 में ये चैनल आपको देखने को मिलेगा। अब MPEG 2 में जो अपडेट्स हैं ई ऑक्शन की, MPEG 4 की ई ऑक्शन की, दोस्तों अब उम्मीद मत कीजिए आप लोग कि अब यहाँ पर आपको कोई चैनल भी देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ज़माना बदल चुका है। अब वो ज़माना नहीं रहा कि लोग घर में बैठ कर टीवी देख रहे हैं। तो इसी लॉस को देखते हुए तमाम सारे चैनल DD Free Dish से हट रहे हैं, बराबर हटते जा रहे हैं। वैसे आपका क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बताइएगा। वीडियो देख रहे थे Sahil channel list YouTube channel पे। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।